नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट लेके आया हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है टाटा स्टील। देखिए, टाटा ग्रुप के सबसे पुराना और ट्रस्टेड कंपनी है टाटा स्टील। जमशेदजी टाटा ने टाटा स्टील का शुरुआत किए थे नाइनटीन सेंचुरी में। तो तब से लेकर कंपनी आज तक इंडिया में राज कर रहा है। इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है। देखिए, टाटा स्टील सिर्फ इंडिया में नहीं, बाहर की कंट्रीज़ को भी स्टील को वो एक्सपोर्ट करते हैं। जैसे आज देखेंगे तो बुर्ज खलीफा, बुर्ज खलीफा आप सभी जानते हैं, ये वर्ल्ड के सबसे बड़ा एक टावर है। तो वो उस टावर में जो स्टील यूज़ किया गया है वो भी टाटा स्टील के है। तो सोचिए कितना बड़ा प्रोजेक्ट कंपनी बाहर की कंट्रीज़ में कर रहा है। अभी टाटा स्टील के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो अपडेट जरूर आपको देखना चाहिए। वो अपडेट क्या है ध्यान से देखना। यहाँ पे मनी कंट्रोल साइट के ऊपर पिछले दिनों में अपडेट किया गया था कि टाटा स्टील अपॉइंट्स अक्षय जी, मतलब, अ, अक्षय जी को यहाँ पे टाटा स्टील में अपॉइंट किया गया और वो भी किसके हिसाब से, वीपी इंजीनियरिंग एंड प्रोजेक्ट। देखिए, टाटा स्टील का यही खासियत है कि हमेशा वो मैनेजमेंट के ऊपर फोकस रखते हैं। एक मैं एग्जांपल आपको हमेशा देता हूँ, मान के चलिए आपने मारुति 800 खरीदारी की है, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, और मान के चलिए आपके, आपका, आपका दोस्त, अ, वो मर्सिडीज़ खरीदारी की है, और दोनों में ही अंतर क्या है, मारुति एट हंड्रेड का प्राइस मान के चलिए 10 लाख के अंदर है और म-, मतलब मर्सिडीज़ का प्राइस मान के चलिए 50 लाख के ऊपर है। तो दोनों गाड़ी में डिफरेंस देखिए। फिर भी आप कितना भी अच्छा गाड़ी खरीदारी करें, अगर आपका ड्राइवर, मान के चलिए आपका ड्राइवर बहुत शानदार और एक्सपर्ट है और आपका दोस्त का जो ड्राइवर है वो बेकार है, तो एक्सीडेंट होने का चांसेस कौन सा गाड़ी में रहेगा? ज़्यादा से ज़्यादा आपका दोस्त का गाड़ी में, क्योंकि उसका ड्राइवर अच्छा नहीं है। तो सेम टू सेम मैनेजमेंट भी कंपनी के लिए एक ड्राइवर है। अगर मैनेजमेंट सही नहीं है तो कंपनी कितना भी अच्छा हो तो उसको डुबा कर ही छोड़ेंगे। तो देखिए, बहुत सारे कंपनीज में क्या होते हैं, उसका मैनेजमेंट उसका फैमिली मेम्बर होते हैं। तो फैमिली मेम्बर होने के कारण जब फैमिली में कोई, अ, दिक्कत आए, फैमिली में कोई, अ, झंझट आए, तो उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली कंपनी के ऊपर देखने को मिलेगा। तो, तो इसलिए मैं बार-बार बोलता हूँ, उस कंपनी के ऊपर चूज करिए, उस कंपनी के ऊपर स्टडी करके काम करिए जो कंपनी एक बड़ा है, उसका मैनेजमेंट टीम फैमिली नहीं है, उसका मैनेजमेंट टीम अलग-अलग लोगों को लेकर बनाया गया है। तो कंपनी एक बड़ा डिसीजन लिया, टाटा स्टील ने एक बहुत बहुत बड़ा डिसीजन लिया, क्योंकि आप देख सकते हैं टाटा स्टील ऑल्सो री, आप देख सकते हैं, redesigned Piyush Goyal, sorry Piyush Gupta as the vice president. मतलब उन्होंने खुद कहा कि कंपनी के जो मैनेजमेंट के जो चेंजिंग है वो एक बहुत बड़ा डिसीजन है, उस डिसीजन से कंपनी का ग्रोथ होने का चांसेस बढ़ सकता है। अभी देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट, ध्यान से इस चीज़ को देखना।
सेल्स में कंपनी का कितना ग्रोथ हुआ। देखिए सेल्स में शानदार ग्रोथ हुआ इस बार, पिछले बार में जितना था छोट थोड़ा सा यहाँ पे सेल्स को कम देखने को मिला। एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे और नेट प्रॉफिट भी, सॉरी ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी शानदार देखने को मिला। ऐसे नहीं कि एक प्रॉफिट नहीं हुआ, फिर भी अल्टीमेटली कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पे लॉसेस में है। तो ऐसा क्या हो गया जिसके लिए कंपनी का नेट प्रॉफिट लॉसेस में चले गए? इसके पीछे एक रीज़न भी है। वो रीज़न क्या है? कंपनी का आदर्श इनकम। कंपनी का जो आदर्श इनकम हो रहा था उसमें से कंपनी इस बार साढ़े छः हज़ार करोड़ का लॉस किए और इस आदर्श इनकम नेगेटिव में जाने के कारण कंपनी के ऊपर एक बिग प्रेशराइज देखने को मिला। अभी देखिए एज ए इन्वेस्टर क्या कर रहा है, इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है खुद का स्टेक को, कोई भी स्टेक नहीं बेचा। उल्टा देखिए डीएस ने छोटा छोटा मोटा स्टेक को यहाँ पे बेचा है, उसका फायदा किसने उठाया? सॉरी एफआईएस ने स्टेक को बेचा है, उसका फायदा डायरेक्टली डीएस ने उठा लिया। तो इसका मतलब हर कोई इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर रहना चाहते हैं। अभी देखिए रहने के पीछे रीज़न भी है। रीज़न क्या है? अगर ध्यान से देखेंगे तो कंपनी के ऊपर आज तक वन डे से टेन ईयर्स ईयर्स तक एक भी लॉसेस देखने को नहीं मिलेगा। सिक्स मंथ में उन्नीस परसेंट का रिटर्न दिया, एक साल में बीस परसेंट तक, तीन साल में एक सौ उन्नीस, पाँच साल में एक सौ चालीस, दस साल में दो सौ परसेंट का रिटर्न दिया। तो कंपनी अलग लेवल का रिटर्न दिया और धीरे धीरे करके रिटर्न का परसेंटेज भी बढ़ा। हाँ, दस साल में उतना खास नहीं है, फिर भी कंपनी का एक एवरेज लेवल का रिटर्न हमेशा देखने को मिला। तो इस कंपनी के ऊपर चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो टाटा स्टील के ऊपर आप एक शानदार पैटर्न यहाँ पे बनता हुआ देखने को मिला था। यह था कफ विथ हैंडल पैटर्न। तो फाइनली जब कफ विथ हैंडल पैटर्न्स बना, ब्रेकआउट भी हुए और मैंने आपको हमेशा कहा है कि जब भी कुछ इस तरीके से पैटर्न्स आप, आ, आपको दिखे तो सबसे पहले आपको उस लेवल को मार्किंग कर लेना और उसके ऊपर ब्रेकआउट कैंडल देखना और उसके ऊपर ब्रेकआउट का क्लोजिंग चाहिए। दो कंफर्मेशन चाहिए, पहला ब्रेकआउट होना चाहिए और दूसरा ब्रेकआउट कंफर्मेशन, उसके ऊपर कोई ग्रीन कैंडल चाहिए। तो कंफर्मेशन हो गया। तो आप कहेंगे सर कभी भी इस तरीके से अगर सिचुएशन आए क्या इसके ऊपर हम लोगों को एंट्री लेना चाहिए? बिल्कुल नहीं। मैं कहूँगा कि एंट्री अगर यहाँ यहाँ पे लेंगे तो टारगेट आपको बहुत छोटा हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, वेट करना है रिट्रेसमेंट करने का, मतलब फिर से वही लेवल को टच करेगा तब एंट्री बनेगा। तो वहाँ पे अगर एंट्री बने तो एक बड़ा सा टारगेट आपको मिल सकता है। तो इसका एंट्री लेवल से अगर टारगेट तक देखो तो 18% के आसपास टारगेट बन सकता है। तो अभी कब बनेगा, किस तरीके से बनेगा वो तो आपको बाद में ही पता चलेगा। तो इस वीडियो में आपको ये सिखाना चाहता हूँ कि जब भी कुछ इस तरीके से एंट्री बने तो आप उसके ऊपर फोकस रखिएगा। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि मैं आपको रिकमेंडेशन कर रहा हूँ कि इस कंपनी के ऊपर बाई करिए, सेल करिए, ये आपके हाथ में है। मेरा काम बाई सेल कराना नहीं है, मेरा काम सिखाना है। आप सीखते आए हैं तो ज़रूर कंटिन्यू करिए। अगर आप टिप्स के लिए आए हैं तो आप ज़रूर आपके हिसाब से डिसीजन लीजिए। आप मेरे वीडियो से सिर्फ सीखने को ही मिलेगा, कोई टिप्स का कोई भी फार्मूला नहीं दूंगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है डिक्सन टेक्नोलॉजी। तो डिक्सन टेक्नोलॉजीज आप सभी जानते हैं इंडिया के एक पॉपुलर और इंडिया के number one consumer durables product बनाने वाला कंपनी है। देखिए इस सेक्टर में बाकी जितने सारे कंपनी है उस सारे कंपनीज का हालत आज खराब है। उसका मार्केट कैप देखिए चार सौ साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास है। अकेला डिक्सन टेक्नोलॉजीज का मार्केट कैप 31,000 करोड़ के आसपास है। तो क्या इस कंपनी का परफॉर्मेंस सही है? बिल्कुल, बहुत शानदार है। और जब से शाओमी के साथ बिग डील हुआ कि शाओमी अभी इंडिया में ही खुद का मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग करेंगे और वो भी डिक्सन टेक्नोलॉजी के साथ जुड़कर, तो वो पॉइंट्स एक बिग पॉजिटिव साइन बना और उसके चलते कंपनी के ऊपर एक धमाका परफॉर्मेंस हुआ। अभी कंपनी के वो दो पॉइंट्स आपको समझना चाहिए। कंपनी का पी रेशियो बहुत हाई है। देखिए जब कोई कंपनी के ऊपर गुड न्यूज़ आया, उसके चलते शेयर में तेज़ी देखने को मिला और उस बेसिस में अगर पी रेशियो हाई हो रहा है तो सोचना उस कंपनी के ऊपर एक करेक्शन मोमेंटम कभी ना कभी देखने को मिल सकता है। क्योंकि देखिए डीमार्ट का हालत भी उसी तरीके से हुआ था। डीमार्ट का पी रेशियो 300 के ऊपर चला गया था और उसीलिए डीमार्ट आज देखेंगे तो कितना शानदार करेक्शन देखने को मिला और अभी आज पी रेशियो 100 के आसपास है। तो पी रेशियो हाई होने का मतलब है, पी देखिए पी रेशियो हाई अगर कंपनी का परफॉर्मेंस के ऊपर हो रहा है तो ठीक है, कंपनी का परफॉर्मेंस न्यूज बेसिस है, न्यूज़ अच्छा आया तो कंपनी भागना स्टार्ट कर दिए। अगर कल अगर शाओमी बता दिया कि नहीं मैं डिक्सन के साथ काम नहीं करूंगा तो इस कंपनी का हालत और भी ख़राब हो जाएगा, फिर से करेक्शन देखने को मिल जाएगा। इसलिए बार बार बोलता हूँ कंपनी का पी रेशियो भी बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि प्राइस टू अर्निंग रेशियो, कितना अर्निंग हुआ उसके हिसाब से प्राइस देखना चाहिए। तो जितना हाई प्राइस होगा उतना ही कंपनी के लिए खतरा बन सकता है। फिर भी इस कंपनी का बाकी परफॉर्मेंस जो है वो बेस्ट देखने को मिलेगा। R O C R O E best है, इनकम भी है, हाथ में कर्जा ना के बराबर है, हाथ में फ्री कैश फ्लो भी शानदार है। कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है आप देखेंगे सेल्स के मामले में कंपनी का सेल्स ठीक ठाक है, एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट नेट प्रॉफिट 52 करोड़ से बढ़ के हो चुके हैं 113 करोड़ के आसपास। तो अलग लेवल का कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिले। तो कंपनी इस बार हाईएस्ट प्रॉफिट जनरेट किया, जिसके चलते कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा रिटर्न भी देखने को मिला। अगर मैं यही रिटर्न के बारे में बात करूं तो थ्री मंथ्स में 6.95% का रिटर्न मिला। अभी सिक्स मंथ में क्या 44.555%, एक साल में 21%, तीन साल में एक सौ बारह परसेंट सॉरी बाईस परसेंट और पाँच साल में तो धमाका कर दिया। खुद का सेक्टर भी उतना शानदार परफॉर्मेंस नहीं किया जो 1100 के परसेंट के आसपास। तो एक बार मैं 10 साल तक आपको चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो देखिए कहाँ से कहाँ तक पहुँच चुके हैं। सेक्टर में 2300 परसेंट के आसपास रिटर्न मिला, मगर कंपनी का खुद का कितना परसेंटेज रिटर्न मिला, 1300 परसेंट। तो अलग लेवल का कंपनी का यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिले हैं। तो डिक्सन टेक्नोलॉजी के ऊपर एक ही बात कहूँगा, इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर भी धीरे धीरे करके खुद का होल्डिंग्स को बढ़ा रहा है, क्योंकि इंस्टीट्यूशन का भी पता चल गया कि इस कंपनी के ऊपर अपकमिंग टाइम्स में एक अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस है। खुद का सेक्टर में उतना ग्रोथ नहीं है जितना इस कंपनी के ऊपर ग्रोथ हो रहा है। तो जरूर इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिए और आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करिए। तो कंपनी के वो जो चार्ट पैटर्न बना, ध्यान से देखिएगा। आपको चार्ट पैटर्न मेंशन कर मैंने आपको किया सीखने के लिए कि कुछ इस तरीके से अगर पैटर्न बने तो आप, आप क्या करेंगे। देखिए यहाँ पे क्या बना, शोल्डर, उसके बाद एक बिग हेड, उसके बाद एक शोल्डर। तो फाइनली यहाँ पे क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे पहले इस कैंडल के माध्यम से ब्रेकआउट हुआ और नेक्स्ट कैंडल में यहाँ पे कंफर्मेशन मिला। तो ब्रेकआउट होने के बाद कंफर्मेशन भी मिला है। अभी देखिए धीरे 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 करके वो क्या कर रहा है, ऊपर जा रहा है। तो कहने का मतलब है कंपनी के ऊपर एक शानदार तरीके से एक पैटर्न क्रिएट हुआ, उस पैटर्न के बेसिस में वो आगे बढ़ रहा है, उस पैटर्न के बेसिस में वो आगे बढ़ रहा है। और मुझे लगता है थोड़ा सा टाइम लग सकता है और वो ईजिली यहाँ पे टारगेट जो 44% का जो टारगेट है वो अचीव भी कर सकते हैं। तो देखिए अचीव कब करेगा, वो टारगेट कब कंप्लीट होगा, वो किसी को पता नहीं है। आपको उसके ऊपर स्टडी करके ही काम करना पड़ेगा। तो आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करना। और हाँ, आप किस कंपनी के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं मुझे जरूर कमेंट्स करके बताइए। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम देखेंगे, उसका नाम है IGL, इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड। देखिए IGL आप सभी जानते हैं एक natural gas city gas distribution network है इसके पास, और दिल्ली में इस कंपनी का बिजनेस सबसे ज़्यादा चलता है। जैसे आप देखेंगे दिल्ली में नोएडा हो गया, ग्रेट नोएडा, हज मतलब गाजियाबाद, हापुड़, गुड़गांव, इस तरीके से अलग-अलग जगह पे कंपनी गैस डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो कंपनी का जो बिजनेस है वो टोटली गवर्नमेंट ऑपरेट करते हैं, क्योंकि इसका जो प्रोमोटर है अगर आप देखेंगे तो 45% का जो प्रोमोटर है वो दो बड़े गवर्नमेंट कंपनी है। एक है गेल, गेल के पास 50% होल्डिंग है और दूसरा है बीपीसीएल। तो दोनों व्यक्ति ही, दोनों ही गवर्नमेंट कंपनी है और दोनों व्यक्ति के पास ही अच्छा खासा निवेश है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इस कंपनी का जो मार्केट कैप है वो अभी भी बहुत छोटा है, सत्ताईस हज़ार करोड़ के आसपास है। पी रेशियो एकदम बेस्ट लेवल में है, आर ओ सी आर ओ ई दोनों ही बेस्ट है, इनकम भी ज़बरदस्त हो रहा है, एकदम कर्जा जीरो है। तो कंपनी का हर पैरामीटर पॉजिटिव में देखने को मिलेगा। मुझे दो पॉइंट सबसे बेस्ट लगा कंपनी के रेशियोज। देखिए रेशियोज में कंपनी क्या मतलब जो डेटोस डे है, मतलब इस डेटोस डे का मतलब क्या होता है, मान के चलिए कंपनी जो प्रोडक्शन कर रहा है उस प्रोडक्शन को कस्टमर को बेच रहा है, तो कस्टमर कितने दिनों में पैसा वो मतलब पेमेंट कर रहा है उसी को कहा जाता है डेटोस डे। तो डेटोस डे तो कितना दिनों में हो रहा है, 23 डेज में। तो अच्छी बात है, एक रेंज के हिसाब से कंपनी काम कर रहा है। और इन्वेंटरी डे प्रोडक्शन करने में कंपनी को कितना दिन लग रहा है, सिर्फ 2 दिन। और कंपनी जिससे उधारी लिया, कंपनी जिससे रॉ मटेरियल्स खरीदारी की है, उसको पेमेंट कितने दिनों में रीपेमेंट किया जा रहा है, 32 डेज में। तो इसका मतलब कंपनी में एक शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिला।
अभी इसी तरीके से अगर मैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो कंपनी के देखिए सेल्स के साथ साथ प्रॉफिट ग्रोथ में इस बार कंपनी हाईएस्ट प्रॉफिट जनरेट किया। तो सारे दिशा में कंपनी का पॉजिटिविटी है। तो आपको क्वेश्चन आएगा कि सर सब कुछ पॉजिटिव है तो करेक्शन क्यों हो रहा है, कंपनी के ऊपर इतना बिग करेक्शन क्यों देखने को मिला? अगर चार्ट पैटर्न देखेंगे तो एक बिग करेक्शन देखने को मिला है। इस करेक्शन के पीछे और कोई रीज़न नहीं है, एक्चुअली एक ही रीज़न है, वो है दिल्ली गवर्नमेंट। दिल्ली गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया कि वो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर और साथ ही साथ जो ग्रीन एनर्जी है उसके ऊपर काम मतलब इन्वेस्ट करेंगे, उसके ऊपर फोकस रखेंगे। और ग्रीन एनर्जी के ऊपर ज़्यादा प्रोजेक्ट हुआ तो जो नेचुरल गैस के जो डिमांड है वो कम हो जाएगा, सिटी गैस का जो डिमांड है वो कम हो जाएगा, जिसके चलते शेयर में एक बिग करेक्शन देखने को मिला। अभी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम आप, आप दिख, आपको दिखा दूँ, उसका नाम है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। देखिए देखिए कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में बात करूँ, इसका टेक्निकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो शानदार लेवल का एक ब्रेकआउट हुआ, उस एक जर्नी स्टार्ट, एक अलग लेवल का जर्नी दिखाया। कंपनी कोविड के बाद सारे हाथ पार कर दिए। कंपनी कोविड के बाद इस कंपनी ने देखिए प्राइस था से दो सौ, दो सौ रुपीज़ के आसपास और आज कितना बारह सौ के ऊपर चल रहा है। तो कंपनी अलग लेवल का एक धमाका परफॉर्मेंस किया और इस धमाका करने के बाद कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया। कंपनी का फेस वैल्यू दस रुपया है, उस दस रुपये को कंपनी करने वाले पाँच रुपया। इसका मतलब हर एक शेयर के बदले कंपनी आपको दो शेयर एज ए SPLIT के हिसाब से देने वाले हैं। तो आपको जरूर याद रखना होगा इस डिटेल्स के बारे में, इस डेटा के बारे में। कब डेटा आएगा मैं जरूर आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले इस वीडियो को, वीडियो को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए। और हाँ, ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में है, कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर किसी भी कंपनी के ऊपर काम करना है तो आपके रिस्क के हिसाब से, रिसर्च के हिसाब से जरूर काम करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।